आउजबिल्लाहिमिन शयत्वानि रौजीम बिस्मिल्लाहि रौह्मानि रहीम असलाम लेकुम दोस्तों दोस्तों मौसिन की आज की यह वीडियो है वो 402 Micro Economics का जो हमारा एक सब्जेक्ट है उसमें GDB आया हुआ है सर्स्ट GDB वो सब आले से है तो आएए हम लोग अपने GDB की तरफ चाहते हैं दोस्तों वही बाद के बिफॉर स्टाटिंग अब जीडिवी फर्स्तों फाल वी हैब टू सी दी रिक्वार्मेंट अफ टैट इफिटेपिट वाफण वाफ बन्पोर्द थिंग का जीडिव फ्री सिर्व प्री जिडिव टेख फ्रीप्ट हैं जीडिव रूस्तों प्रीडिवी प्रीडिव नुट इन रिक्वार्मेन ली बाक स्ट्ट अट्रीव ऑ्रीच हैं अन्य प्रीव थीव झाय आसे लिवाथ हमें दिया हुआ जिसना मुबाइल प्राइस दिए हुए हैं डिफरेंट इंटरनेशनली अब टू थर्टी डॉलर यूस डॉलर अगर इतने का मुबाइल है तो में यू हाव टू पे दी वन फिफ्टी अमाउंट आज असे बाद सेकेंड पे जो है वो त्री हंडर्ड डॉलर से हंडर्ड डॉलर तक है उसके चौ्दा सुसद्र पर आप देंगे उसके बाद हंडर्ड डॉलर नर्पे टू हंडरिके हैं वहार से नसे यरूंट्र से बाड़ नर्पे ये आप 13 regularly requirement of that GDP is in the light of the above discussion logically discuss the benefit and losses of that initiative for the consumer and producer. Use the concept of demand supply and tax for the discussion. हमने इन तीनों चारों चीज़ों के हवाले से ये discussion करनी है FGDB के अंदर. तो आईए इसके solution की तरह चलते हैं. Basically तो हमने मतलब demand supply and tax के हवाले से discussion करनी है और benefits बताने हैं के on producer और consumer. यहां पर मैंने इसको different मतलब sections के अंदर create कर दिया FGDB को. आप लोग इसको इकठा भी बना सकते हैं. मैंने first जो है इस पर लिखा effects on demand के. इसका जो government ने initiative लिया to impose the tax on the mobile prices which are imported from international market. तो इसका effect demand के उपर क्या होगा. तो the demand of the mobile is under control. उससे demand control रहेगे. इस will create the balance situation and not create the shortage in the market. और यह shortage भी नहीं होने लिगी. नाइट दिसरव surplus condition that nobody wants to purchase the mobile के. ऐसा भी नहीं है कि कोई बन्दा जो है वो mobile खरीदी ना सके. इसके बाद जो हमें second दिया गया effects on supply. Supply के उपर क्या effect पड़ेगा? The government take the good step in this regarding by imposing the tax on the mobile prices because mobile are imported from other country and this will increase the dollar rate. जब हमारी imports ज्यादा होंगे और हमारी export कम होंगे तो उससे dollar rate जो है वो बाद जाएगा. By imposing the tax on mobile it means the government wants to decrease the supply of supply को कम करना चाती है. By mean that they are decreasing the imports of that country. वो imports को कम करना चाती है and increase the export. वो और अपनी जो export है उनको बढ़ाना चाती है. So final the supply will decrease the supply which is supply जो है वो decrease हो जाएगी. इसका tax पर क्या effect पड़ेगा? By imposing the tax the government wants to increase its revenue. इसे government का जो revenue है वो भी increase होगा by collecting this tax which they implement on the purchase of new mobile. जो वो new mobile लोग खरी देंगे उस पर tax देंगे इसे government का जो revenue है वो increase हो जाएगा. यह तो हो गई यहां तक बात. दूस्ती बात उसने पूची है कि what are the benefits are from the producer side and consumer side. इसका फाइदा यह नुकसान क्या होगा? इसका एक नुकसान तो जो है वो producer को होगा कि they will produce less amount of number of mobiles. वो जो है कम से कम mobile produce करेगा. इसका consumer पर क्या effect पड़ेगा जब number of mobiles जो हैं वो कम से कम जो है वो produce होंगे. तो the quality of these mobiles जो produce होंगे वो बहुत ज़्यदा हाई होगी. तो इससे यह भी फाइदा है. दूसरा इसको government को भी फाइदा है कि उनके जो revenues हैं वो बढ़ रही है. consumer को क्या फाइदा है? जी consumer को यह वाइदा है जी अनुपसान भी हो सकते हैं. तो आप लोग इनको सब को इकठा मिला के भी लिख सकते हो और आइधिंक के this will help you to solve your GDP. यह काफी आपकी help करेगा. यह है दोस्तों हमारा GDP, ECU402 मतलब economics का. आप लोगों को काफी idea मिल जाएगा इस मेरी वीडियो से के आपने उसके अंदर क्या लिखना है और कैसे लिखना है मेरा चैनल देखते रहिए मेरी website देखते रहिए और मुषिन भाई को दौाओं में याद रखिए थैंक्यू वेरी मच्छ दोस्तों अला आफिज